देशबार के युवाओ की बीच बढ़ती नशाखोरी के खिलाफ दो युवाओ ने अनूठा संकल्प लिया है जिसके चलते उन्होंने युवाओ को जागरुक करने के उदेश से केरल से कश्मीर तक करीब 3323 किलोमीटर की साइकल यात्रा पर निकले हैं अपनी जनूठी साइकल यात्रा पर निकले युवा नर्सिवपुर के बर्मान नर्बदा घाट पर पहुँचे जाओं उन्होंने युवाओ को नशाखोरी से दूर रहनी की अपेल की हैं दोनों युवा जब चलचलाती धूप में मदप्रदेश के नर्बदा नदी के टट बर्मान पहुँचे तो समात सेवी महिंद्र कौरव ने उन युवाओं से चर्चा की फिर उनको रात्री विश्राम और भोचन की दवस्था करवाई महिंद्र कौरव ने युवाओं से तब चर्चा की तब उन्होंने बताया कि कई बार वह घने जंगलों से साइकल पर निकले हैं और रात में जब सोने के दवस्था नहीं होती तब वह किसी भी पैट्रोल पंप या धाबों पर सोचाया करते हैं को बता दे कि असंदेश यात्रा लगभग दो महिनों की है और इस यात्रा में बहुत से घने जंगल शेत्र हैं लेकिन युवाओं का जजबा है कि वह बेधरक अपनी यात्रा को आगे बढाते जा रहे हैं किस उद्देश को लेकर आपने इंदो युवाओं की सेवा भाग रखा है देगी ये बहुत ही पवित्र उद्देश को लेकर केरल से निकले हैं और कश्मीर तक जाएंगे युवाओं में जो चलन ड्रग्स का नशीले पदार्थों के सेवन का बढ़ गया है उसकी रोक थाम हो उसको लेकर युवा जागरेख हो इस उद्देश को लेकर वहां से निकले हैं और अभी विद्यार्थी जीवन में हैं स्टुडेंट्स हैं और स्टुडेंट्स होकर अर्था भाव में अपनी पॉकेट मनी खर्च करके यह इस कैम्पेण को लेकर पूरे भारत में भारत का एक भारत के एक छोड से दूसरे छोड तक जा रहे हैं यह बहुत ही पवित्र और प्रेणादायों देश्य है और दो सा से कैम्पेण के लिए अपने पॉकेट मनी को बचा बचा के इस कैम्पेण को स्टार्ट किया इनने तो यह बहुत ही बहुत महान बात है युवाओं के लिए नशीले पदार्थों का सेवन जो बढ़ गया है उसको लेका साइकल से यह वहां से निकले हैं कश्मीर तक जाएं होगे और निश्चित तोर पर एक बड़ा वर्ग इनसे प्रेरित होकर नशे की लत और नशे की यादत को छोड़ेगा इसलिए हमने इनका यहां पर स्वागत किया और इनके लिए जो संभाव संभाव व्यवस्थाएं हो सकती हैं उसको करने का प्यास है क्या नाम है आपका क्रिष्णा कि फुल नेम क्रिष्णा सुदर्शिक कहां से आ रहा है केरला पालकार कहां को जाना है आपका कैश्मीर जाना चाहिए जिक किस टाइप की यात्रा है एक एंडी नर्कॉटिसम का तीम होता है तीम होने के बाद हम डिशेट कर दा हूँ एरान 4000 किलोमीटर को हमारे पास ने पुमर के बच्छे को एंडी ट्रक्स को डिमोटिए करने के बाद उसको फिसिकल एडिकेशन को इंबोर्टेंस को बदाने चाहिए और उसको अवेर करना चाहिए इसलिए दा यह केंबें कितने दिन की आत्रा है दो महीने का प्लान है और लगबग एकी दिन क प्लान होगा कि युवाओ की संदेश यात्रा का असर नोजवानों पर कितना पड़ता है नरसेपुर से प्रभात महरा की रिपूर्ट